उसके बाद है मेजर Statement in Logic. कुछ स्टेटमेंट हैं जो लॉजिक में आप पढ़ोगे, एमसीक्यूज़ में काफ़ी आती हैं। उसमें सबसे पहली चीज़ है Negation. Negation क्या होता है? देखो, अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि आज बारिश हो रही है, ठीक है, तो इसकी Negation क्या होगी? आज बारिश नहीं हो रही, ठीक है। Negation मतलब आपने अपोजिट बोलना है उस स्टेटमेंट का। शो कैसे करते हैं? या तो वेव बनाते हैं या इस टाइप का सिंबल सिंबल होता है, ठीक है। तो if P is any proposition and if P is true, देखो अगर P true है तो उसका Negation क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। जैसे आज बारिश हो रही है और वाकई में आज बारिश हो रही है, इसका मतलब मेरा स्टेटमेंट जो है, मेरी स्टेटमेंट वो ट्रू है। इसकी Negation क्या होगा? आज बारिश नहीं हो रही, तो ये गलत बात है ना, आज बारिश हो रही है। इसका मतलब अगर P true है तो उसकी Negation क्या होगी? फॉल्स फॉल्स हो गई। और अगर P false है, मतलब अगर मैं बोलूँ कि आज बारिश हो रही है और बारिश नहीं हो रही आज, तो इसका मतलब मैंने स्टेटमेंट गलत दी है। तो आज बारिश हो रही है, इसका Negation क्या होगा? आज बारिश नहीं हो रही और इस दिन वाकई बारिश नहीं हो रही थी, इसका मतलब उसका Negation क्या है? ट्रू है। तो अगर P true उसका Negation फॉल्स, अगर P false उसका Negation ट्रू। आप एक ट्रुथ टेबल बनाते हो, ट्रुथ टेबल में क्या होगा, जैसे एक स्टेटमेंट है P और उसके Negation को हम किस तरह शो करेंगे, इस तरीके से। दो ही पॉसिबिलिटी हैं स्टेटमेंट में, या तो वो ट्रू है तो उसकी Negation फॉल्स, अगर वो फॉल्स है तो उसकी Negation ट्रू, ठीक है। उसके बाद दूसरी स्टेटमेंट जो है वो है Conjunction. Conjunction जो है uh, इसमें ये वाला सिंबल है इसका, और नॉर्मली हम एंड से शो करते हैं इसको। एंड कहने का मतलब हम पढ़ लेते हैं डेफिनेशन, the Conjunction P, ये Conjunction का सिंबल है, क्यू, इसको आप इस तरह भी बोल सकते हो पी एंड क्यू, ठीक है, is true. ये जो Conjunction जो एक स्टेटमेंट है ना, P and Q is true when both P and Q are true. जब P और Q ये दोनों स्टेटमेंट ट्रू होंगी तब उनका Conjunction भी जो है वो भी क्या होगा, ट्रू होगा। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ कि यहाँ पे मैं एग्जांपल देता हूँ, दो स्टेटमेंट बनाते हैं। पहली स्टेटमेंट है four plus five equal to nine, ठीक है, and four is less than five. अब ये एक स्टेटमेंट लेट कर लो P है, ये स्टेटमेंट लेट कर लो Q है, ठीक है। तो इनका Conjunction मतलब एंड, जब Conjunction की बात करूं तो एंड आएगा और जब Disjunction की बात करूं तो और आएगा। तो ये जो मैंने स्टेटमेंट दी है ना P and Q, जो इनका Conjunction मतलब एंड से मैंने लिखा हुआ है, ये पूरी स्टेटमेंट मतलब दोनों स्टेटमेंट को अगर मैं कंबाइन करूं ये उस वक्त ट्रू होगी जब ये दोनों ट्रू हैं, ठीक है। अगर इनमें से एक भी फॉल्स हो जाएगी तो ये ट्रू नहीं होगी, ठीक है। तो Conjunction में अगर P true है और Q true है तब ये पूरी स्टेटमेंट जो है वो क्या होगी, ट्रू होगी। तो जैसे मैंने देखो ट्रुथ टेबल बनाया हुआ है, अगर दो स्टेटमेंट है ना तो चार पॉसिबिलिटी बनती है। देखो जब एक स्टेटमेंट थी तो दो ही पॉसिबिलिटी थी, ट्रू फॉल्स, ठीक है। लेकिन जब दो स्टेटमेंट है आपके पास P and Q तो चार पॉसिबिलिटी है कि P true हो Q false हो, इसी तरह P true Q true, फिर फॉल्स ट्रू फॉल्स फॉल्स, ठीक है। इसी तरह अगर तीन स्टेटमेंट होंगी तो आठ पॉसिबिलिटी बनेंगी।
अब देखो, अगर मैंने बताया कि Conjunction जो है, जो एंड वाली स्टेटमेंट है, ये उसी वक्त ट्रू होगी जब P और Q दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं। तो देखो P true Q true, तभी P एंड Q जो है वो ट्रू है। बाकी तीनों केसेस में P एंड Q फॉल्स होगी। जैसे अगर P ट्रू है Q फॉल्स, तब भी ये फॉल्स, इसी तरह ये फॉल्स ये ट्रू तब भी फॉल्स, अगर दोनों फॉल्स तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएगी, फॉल्स ही हो जाएगी। ये बात होगी Conjunction की। Disjunction क्या होता है, और आए, ठीक है, और जब और आ जाए ना तो समझ जाओ कि एटलीस्ट कम से कम एक ट्रू हो जाए तो और वाली स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगी। जैसे द disjunction is false, मतलब ये स्टेटमेंट फॉल्स उसी वक्त होगी जब दोनों फॉल्स हैं, ठीक है, मतलब ये भी फॉल्स हो ये भी फॉल्स हो, तब आप बोलोगे Disjunction जो है वो भी फॉल्स है। बाकी हर केसेस में कि अगर दोनों ट्रू हो या एक ट्रू हो एक फॉल्स हो, या एक फॉल्स हो या एक ट्रू हो, इन सब पॉसिबिलिटी में Disjunction जो है वो ट्रू होता है। क्योंकि यहाँ पे और आ गया ना, और के लिए आप ये बोल सकते हो कि भाई जब दोनों ट्रू हो ट्रू, जब एक ट्रू एक फॉल्स, तो और का मतलब होता है भाई ट्रू कर दो इसको। इसी तरह एक फॉल्स दूसरा ट्रू, तो तब भी और कहता है इसको ट्रू कर दो। लेकिन जब दोनों फॉल्स हैं तो तब और कहेगा भाई अब जब दोनों फॉल्स हैं तो ऑब्वियसली फॉल्स है। लेकिन अगर आप एंड की बात करो तो एंड कहता है भाई दोनों ट्रू करो, दोनों ट्रू हैं तो मैं ट्रू होऊंगा, अगर एक भी फॉल्स है तो मैं उसको ट्रू नहीं होने दूंगा, ठीक है। तो अगर आप Disjunction का देखो, पी ट्रू क्यू फॉल्स, तो ये ट्रू होगा। एटलीस्ट एटलीस्ट मैं कह रहा हूँ कम से कम, हाँ कम से कम एक ट्रू होना चाहिए इसके अंदर, मतलब एटलीस्ट सही बात बोली है मैंने। uh, इन दोनों में से एटलीस्ट एक जो है अगर ट्रू है तो Disjunction जो है वो ट्रू होगी। देखो ये ट्रू है, खैर इसमें दोनों ट्रू हैं तो Disjunction ट्रू, इसमें भी एक देखो एक ट्रू है तो Disjunction ट्रू। सिर्फ एक केस ऐसा है जिसमें दोनों फॉल्स हैं, तो अब Disjunction भी क्या होगी, वो भी फॉल्स हो जाएगी, ठीक है।
अब लॉजिक से रिलेटेड मजीद स्टेटमेंट है, जो हम टॉपिक पढ़ रहे थे वो था मेजर स्टेटमेंट। कौन कौन सी स्टेटमेंट थी, हमने तीन पढ़ ली थी। सबसे पहली थी Negation, फिर थी Conjunction और फिर थी Disjunction. चौथी से स्टार्ट करते हैं और वो है Implication, या इसका दूसरा नाम है, इसको हम Conditional भी बोलते हैं। रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इस एरो से हम रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ये होता क्या है ज़रा उसको समझ लेते हैं। द Implication इस तरीके से लिखते हैं और पढ़ते किस तरीके से इसको, इफ पी देन क्यू, ठीक है। जैसे हम मैं अभी एग्जाम्पल दूंगा आप लोगों को तब और मजीद क्लियर हो जाएगा। तो इसको पढ़ने का तरीका होता है इफ पी देन क्यू. पढ़ने का तरीका जो है वो ये नहीं है, मतलब जो हम बोलते हैं वो ये बोलते हैं कि P implies Q, P implies Q. तो आ, बोलने का तरीका तो ये है इसका, लेकिन इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है इफ पी देन क्यू, ठीक है।
अच्छा जी, आ, तो लिखा हुआ Implication जो है वो फॉल्स होगी किस वक्त? ओनली, मतलब एक ही केस में वो फॉल्स है। कब? When P जो है वो ट्रू है और Q जो है वो फॉल्स है। जब P जो है वो ट्रू होगी और Q जो है वो फॉल्स होगी, तब आपकी Implication वाली स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स होगी, बाकी सब केसेस में ये ट्रू होगी। P को हम कहते हैं हाइपोथेसिस या एंटीसीडेंट भी बोलते हैं, और Q को हम कहते हैं कंक्लूजन या कॉन्सिक्वेंट भी बोलते हैं इसको। अब यहाँ पे मैं काम करता हूँ, पहले मैं इनको मिटा देता हूँ। रब मैंने इसलिए किया है क्योंकि जब सामने फिल किया जाएगा ना तो आप लोग अच्छे तरीके से आ, समझ लोगे। अगर मैं पहले से फिल करता तो आप लोगों को इतने अच्छे तरीके से समझ नहीं आता। इसी तरीके से दो बातें हैं, एक तो मैं कभी स्पीड तेज़ हो जाती है, मेरी कोशिश होती है मैं स्पीड तेज़ ना करूं, लेकिन बहरहाल मेरी कोशिश होती है मैं तेज़ ना करूं, अगर हो जाए तो माजरत। दूसरी चीज़, मैं पहले से लिखी हुई होती हैं चीज़ें मेजॉरिटी, उसकी रीज़न ये है कि आप लोगों को पता है मैं नोट्स भी देता हूँ, इस पूरी चीज़ों के मैं नोट्स दे रहा होता हूँ। तो अगर मैं सामने लिखूँ ना, अब इतनी प्यारी राइटिंग में मैं लिखूँगा तो वीडियो का टाइम तो आपको पता है कितना लंबा हो जाएगा, तो इसलिए मैं प्रॉपर तरीके से लिखता हूँ, तस्वीर ले लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को समझा रहा होता हूँ। तो अगर प्रॉब्लम हो तो आ, नहीं होनी चाहिए क्योंकि मैं डिटेल से समझा रहा होता हूँ। अच्छा, अब ज़रा इसके बारे में समझ लेते हैं। अभी तक आप लोगों को समझ नहीं आया होगा Implication है क्या। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, उसके बाद आप लोगों को समझाता हूँ कि Implication होती क्या चीज़ है। देखो, Implication ये है कि मैं आप लोगों को स्टेटमेंट देता हूँ इसी से रिलेटेड कि अगर आप लोग मुझसे तैयारी करोगे तो आप नस का टेस्ट क्लियर कर लोगे। ये इफ एंड then की स्टेटमेंट है। इफ अगर मुझसे तैयारी करोगे देन नस का टेस्ट क्लियर कर जाओगे। तो इसमें पी क्या है, मुझसे तैयारी करना, और क्यू क्या है, आ, नस का टेस्ट क्लियर कर जाना, ठीक है। अब ये जो मैंने स्टेटमेंट दी है ये ट्रू कब होगी? अगर आप लोग मुझसे तैयारी करोगे तो नस का टेस्ट क्लियर कर जाओगे, ये ट्रू कब होगी और ये फॉल्स कब होगी? देखो, अगर आप कोई चीज़ बाय करने जाते हो, लेट से आप कोई इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस बाय करने गए हो, ठीक है, उसकी तीन साल की वारंटी है। अब आ, जो भी शॉप वाला है उसने स्टेटमेंट आपको क्या दी कि तीन साल तक इसको मसला नहीं होगा, अगर तीन साल में मसला हुआ तो आप वापस करवा सकते हो या ठीक करवा सकते हो, जो भी है, ठीक है। तो तीन साल की उसने वारंटी दे दी। अगर वो प्रोडक्ट एक साल में ख़त्म हो गई, ख़राब हो गई, तो आप उसको जाके वारंटी क्लेम कर लोगे, ठीक है। जो उसने स्टेटमेंट दी थी उसको आप जाके क्लेम करोगे, भाई जो आपने स्टेटमेंट दी थी वो गलत है, ये ख़राब हो गई है, अब मुझे इसको ठीक करके दो। ये पहला केस है। दूसरा केस, वो जो डिवाइस है जिसकी तीन साल की वारंटी है, अगर वो डिवाइस आप परचेज ही ना करो, अगर उस डिवाइस को आप परचेज ही ना करो और अब उसकी स्टेटमेंट को आप गलत साबित करो, उसकी स्टेटमेंट क्या है कि तीन साल की वारंटी है और आप बोलो कि भाई ये आ, तीन साल पहले की वारंटी नहीं है, मतलब तीन साल के अंदर अंदर ख़राब हो जाएगी, तो आप ये कैसे बोल सकते हो जब तक आपने उसकी चीज़ ली नहीं है? तो कहने का मतलब जब तक आप उसकी चीज़ बाय नहीं करोगे आप उसकी स्टेटमेंट को चैलेंज नहीं कर सकते। आपने बाय किया, आपकी प्रोडक्ट ख़राब हुई, तब आप उसकी स्टेटमेंट को चैलेंज कर सकते हो। यही चीज़ है जो मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दी है कि अगर आप लोग मुझसे तैयारी करोगे तो नर्स का टेस्ट क्लियर कर जाओगे। अब अगर आप मुझसे तैयारी करोगे ही नहीं तो मेरी स्टेटमेंट को आप चैलेंज ही नहीं कर सकते, तो मेरी स्टेटमेंट क्या रहेगी, ट्रू रहेगी। जैसे एक चीज़ की वारंटी है छः साल की, ठीक है, अब जब वो आपने ट्राई नहीं की और वो बंदा बोल रहा है छः साल की, तो आपको मानना पड़ेगा, आप उसको ट्रू मानोगे ना कि यार जो छः साल का बोल रहा है इसका मतलब ठीक बोल रहा है, क्योंकि आपने वो इस्तेमाल ही नहीं की। इसका मतलब जब तक आप किसी स्टेटमेंट को इस्तेमाल ही नहीं कर रहे, उस स्टेटमेंट पे अमल ही नहीं कर रहे, तो वो स्टेटमेंट ट्रू रहेगी। जैसे ही आपने अमल किया और वो स्टेटमेंट में मसला हुआ, तब आप उस स्टेटमेंट को ख़राब बोल सकते हो। तो तीन केसेस बनेंगे, सॉरी चार केसेस बनेंगे कि मैंने जो एग्जाम्पल दी है उसमें पी क्या है कि अगर आप मुझसे तैयारी करोगे तो मुझसे तैयारी करोगे दो ट्रू, और मुझसे अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो फॉल्स फॉल्स, ठीक है। इसी तरीके से नस का टेस्ट आपने क्लियर कर लिया, नस का टेस्ट क्लियर नहीं किया, नस का टेस्ट क्लियर कर लिया, नस का टेस्ट नहीं क्लियर किया, ठीक है। देखो शुरू के दो केस में मेरी स्टेटमेंट चैलेंज होगी, बाकी के दो केस में मेरी स्टेटमेंट चैलेंज हो ही नहीं सकती, क्योंकि जब आपने मुझसे तैयारी ही नहीं की तो आप मेरी स्टेटमेंट को चैलेंज कर ही नहीं सकते। इसका मतलब जब भी P जो है वो फॉल्स है, इसका मतलब आपकी स्टेटमेंट ट्रू रहेगी, क्योंकि जब आपने पहली चीज हाइपोथेसिस मतलब पहली स्टेटमेंट पे आपने अमल ही नहीं किया तो आप उस स्टेटमेंट को चैलेंज नहीं कर सकते, वो स्टेटमेंट ट्रू ही रहेगी। तो P implication Q true, इस केस में भी क्या होगी, ट्रू होगी। अब ऊपर के दो केसेस देखो, इसमें मेरी स्टेटमेंट चैलेंज होगी क्योंकि आपने P जो है मेरी बात पे अमल किया है वो ट्रू हो गया, ठीक है। अब अगर P true है और Q भी ट्रू है तो मेरी स्टेटमेंट ठीक है। कहने का मतलब अगर आप मुझसे तैयारी करो और नस का टेस्ट भी क्लियर कर जाओ तो मेरी स्टेटमेंट ठीक है बिल्कुल, इसका मतलब ट्रू है। दूसरे केस का क्या मतलब है, आपने मुझसे तैयारी की और आपने नस का टेस्ट क्लियर नहीं किया, तो इसका मतलब मेरी स्टेटमेंट गलत हो गई है। मैंने स्टेटमेंट दी थी कि अगर मुझसे तैयारी करोगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है, तो इस केस में मेरी स्टेटमेंट क्या हो गई, फॉल्स हो गई। तो जब P false है, मतलब पहली चीज जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं, अगर वही फॉल्स है तो आप मेरी स्टेटमेंट को चैलेंज नहीं कर सकते, वो स्टेटमेंट हमेशा ट्रू रहेगी। और अगर P true है इन दो केसेस में, अगर Q true है तो स्टेटमेंट ट्रू, और अगर Q false है तो फिर स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। तो Implication उसी वक्त फॉल्स होगी जब P true है और Q क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ये मैंने एग्जाम्पल से डिटेल में आप लोगों को पूरा समझा दिया। अच्छा, उसके बाद तीन स्टेटमेंट हैं जो Implication से हम एसोसिएट करते हैं। वो क्या है कि अगर मैं आपसे बोलूं एक स्टेटमेंट है P implies Q, मतलब if P then Q, implication की बात कर रहा हूं, तो इसका Converse निकालो। Converse क्या होता है, पहली चीज Converse ये होता है कि आप इसके ऑर्डर को चेंज कर दो। P implies Q था, आपने लिख दिया Q implies P, इसको आप बोलोगे Converse.
फिर है Inverse. Inverse क्या होता है कि अगर आपके पास स्टेटमेंट लिखी हुई है P implies Q, तो आप P का भी Negation ले लो और Q का भी Negation ले लो, इसको कंपेयर कर लो। जैसे एडिटिव Inverse होता है, किसी नंबर का आपने एडिटिव Inverse निकालना है तो उसको आप नेगेटिव कर देते हो ना, सेम वही काम है कि P को भी आपने Negation कर दी, Q की भी आपने Negation कर दी। और तीसरी चीज़ है Contrapositive. अच्छा, Contra Positive क्या होता है, अगर आपके पास एक स्टेटमेंट है P implies Q और आपने इसका Contra Positive निकालना है, तो दो काम करने पड़ेंगे। सबसे पहले इस स्टेटमेंट का आप Converse निकालो, फिर इस स्टेटमेंट का Inverse निकालो, तो आपके पास Contra Positive आ जाएगा। Contra Positive अजीब से मेरे मुंह से निकल रहा है। कहने का मतलब जैसे आपके पास स्टेटमेंट है P implies Q, तो सबसे पहला आप काम क्या करो, पहला काम ये है कि आप इसका Converse मालूम करो। Converse क्या होगा, ऑर्डर चेंज कर दो, ठीक है। फिर दूसरा काम क्या है कि जो आपने Converse लिए है ना, अब इसका आप Inverse मालूम करो। Inverse में क्या होता है, हम Negation लगा देते हैं, ठीक है। तो अब जो आपके पास ये पूरी स्टेटमेंट आई है, इसको आप क्या बोलोगे, Contra Positive बोलोगे, ठीक है। तो कोई भी स्टेटमेंट मौजूद है उसका आप पहले Converse निकालो, उसके बाद Inverse निकालो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, Contra Positive आ जाएगा। अच्छा, दूसरे ऑर्डर में भी आप जा सकते हो, मतलब अगर आपके पास P implies Q है, इसका आपने Contra Positive निकालना है, तो पहले आपने Converse निकाला था ना, फिर Inverse, तो आप पहले Inverse और फिर Converse भी निकाल सकते हो। अगर आप इसका Inverse निकालो ये आएगा, ठीक है, और अब इसका अगर आप Converse निकालो तो ऑर्डर चेंज करो, ये आ जाएगा। तो देखो सेम है दोनों, ठीक है। तो पहले आप Converse निकाल लो उसके बाद Inverse, या पहले आप Inverse निकाल लो उसके बाद Converse, दोनों सिचुएशन में आपके पास Contra Positive आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट है, Converse, Inverse और Contra Positive, जो मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दी है। अब एक और टॉपिक है, वो टॉपिक ये है कि जो P implies Q जो है, ये वाली चीज़, ठीक है, ये लॉजिकली इक्विवेलेंट है। मतलब लॉजिकली इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, जहां जहां पे P implies Q true और फॉल्स है ना, सेम इसके जैसे और भी स्टेटमेंट हैं जो इसी पे ट्रू और फॉल्स होंगी। जैसे ये जो स्टेटमेंट है, मतलब Contra Positive, किसी भी Implication का Contra Positive, तो इसकी अगर आप वैल्यूज निकालो और Implication की वैल्यूज निकालो, दोनों की सेम आएंगी। जहां पे ये ट्रू है वहां पे ये ट्रू होगा, जहां पे ये फॉल्स है वहां पे ये फॉल्स होगा। इसी तरीके से P implies Q और ये वाली स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट क्या है, negation of P disjunction Q, तो इसकी जो ट्रुथ वैल्यूज होंगी सेम ट्रुथ वैल्यू क्या होंगी, P Implication Q की। तो हम बोलेंगे लॉजिकली इक्विवेलेंट है, मतलब इनकी ट्रुथ वैल्यूज जो है वो इक्वल हैं। तो P implies Q, negation Q implies negation P, negation P disjunction Q, ये तीनों क्या है, लॉजिकली इक्विवेलेंट है।
अब कैसे इक्विवेलेंट है उसको ज़रा सॉल्व करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको Q का भी Negation और P का भी Negation फाइंड करना है। तो फाइंड कर लेते हैं। ये P है ना, इसका Negation क्या होगा, जो इसकी वैल्यू है उसको चेंज कर दो। जैसे ये ट्रू है, false, true, false, false, true, false, true, ठीक है। Negation Q क्या हो जाएगा, Q की वैल्यू को ऑपोजिट कर दो, ट्रू का फॉल्स हो जाएगा, फिर फॉल्स का ट्रू, ट्रू का फॉल्स और फॉल्स का ट्रू, ठीक है। उसके बाद आपको क्या फाइंड करना है, उसके बाद आपको फाइंड करना है negation of Q implication negation of P। Again implication का कॉन्सेप्ट आएगा कि ये जो स्टेटमेंट है ये उसी वक्त फॉल्स होगी जब P जो है वो ट्रू हो और Q जो हो वो फॉल्स हो। यहां वाले केस में P क्या है, मतलब पहली स्टेटमेंट ये है, अगर ये ट्रू होगा और अगर ये फॉल्स होगी तो उसी सूरत में ये पूरी स्टेटमेंट क्या होगी, फॉल्स होगी। बाकी सब केसेस में क्या होगी, ये ट्रू होगी। ज़रा देखते हैं। तो देखो आ, पहले में आप देखो Negation Q जो है ये फॉल्स है, Negation P जो है फॉल्स है। अगर ये दोनों फॉल्स हैं तो ऑब्वियसली Implication भी फॉल्स होगी। Implication बस इस केस में फॉल्स है, बाकी सब में ट्रू है, सॉरी ट्रू होगी ये, ठीक है। तो एक काम करो, सबसे पहले ये वाला केस ढूंढ लो, इसको फॉल्स कर दो, बाकी सबको आप ट्रू कर देना। ये कौन सा वाला केस है, ये वाला केस है। देखो यहाँ पे जो Negation ऑफ Q जो है वो ट्रू है और Negation ऑफ P जो है वो फॉल्स है। तो अगर पहली चीज़ ट्रू दूसरी चीज़ फॉल्स, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। बाकी सब केसेस में ट्रू, पहला फॉल्स, जब पहले फॉल्स आ गया तो वो ट्रू ही है ऑब्वियसली, और अगर दोनों ट्रू हैं तो वो तब भी ट्रू है। तो ज़रा गौर से देखो, P implies Q की ट्रुथ वैल्यूज और negation Q implies negation P दोनों की सेम है, true false true true, true false true true, ठीक है। इसी तरीके से इसको भी देख लो, यह है Negation P, Negation P और Disjunction Q। Disjunction में क्या होता है, Disjunction में होता है कि अगर इनमें से एक स्टेटमेंट भी ट्रू है तो आंसर ट्रू होगा। तो पहले हम देखते हैं कि फॉल्स कब होती है। ये फॉल्स उस वक्त होती है जब दोनों फॉल्स हैं, जब ये दोनों फॉल्स हैं तब ये फॉल्स होती है, बाकी हर कंडीशन में स्टेटमेंट क्या होती है, ट्रू होती है। अच्छा, अब देखिए Negation P जो है वो फॉल्स है और जो Q है, अच्छा इसमें Q देखना है आपने बस, पहली चीज़ है Negation P और दूसरी चीज़ है Q, मतलब ये वाला कॉलम और Q वाला कॉलम, ठीक है। अब देखो पहली चीज़ फॉल्स है, दूसरी चीज़ ट्रू है, तो आंसर ट्रू आएगा। पहली चीज़ फॉल्स, दूसरी चीज़ भी फॉल्स, जब दोनों फॉल्स हों तब इसका आंसर क्या होता है, फॉल्स होता है। इसी तरह एक फॉल्स एक ट्रू तब भी ट्रू, एक फॉल्स एक ट्रू तब भी।
आ, मतलब Negation पी, हाँ सही बताया था मैं, फॉल्स फॉल्स में ये फॉल्स हो जाएगा, इसी तरह ट्रू ट्रू में ऑब्वियसली ट्रू, ट्रू फॉल्स में ऑब्वियसली ट्रू हो जाएगा ये, ठीक है। बस एक केस है जब दोनों फॉल्स हैं, मतलब ये भी फॉल्स है और ये भी फॉल्स है, तब ये क्या होगा, फॉल्स होगा। जब दोनों फॉल्स हैं तब Disjunction फॉल्स होती है, बाकी हर कंडीशन में वो ट्रू होती है। तो यहाँ पे ज़रा आप देखो, आ, इस वाले कॉलम को देखो, इस वाले को देखो और इस वाले को देखो, इन सब में जो ट्रुथ वैल्यूज़ हैं सेम है, ट्रू फॉल्स ट्रू ट्रू, ठीक है। तो लॉजिकली ये वाली स्टेटमेंट, ये वाली स्टेटमेंट और ये वाली स्टेटमेंट इक्वल है। अब मैं कुछ और प्रैक्टिस प्रॉब्लम करवा देता हूँ। लेट से अगर आप लोगों के पेपर में आ रहा है कि P implies negation of Q और आपसे बोला जाए इसका Inverse निकालो, Inverse, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट का Inverse क्या होगा, Negation कर दो, P की Negation करो, ये आ जाएगा। और ये पहले से नेगे, आ, मतलब Q पहले से नेगेट हुआ हुआ है, नेगेटिव हुआ हुआ है, दोबारा जब आप करोगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। जैसे आप रियल नंबर से बात करो, अगर आप माइनस टू को दोबारा माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। सेम Negation ऑफ क्यू को जब आप Negation से करोगे दोबारा तो वो क्यू हो जाएगा। तो अगर इस स्टेटमेंट का आपने Inverse निकालना है तो इस स्टेटमेंट का Inverse ये आ जाएगा। अगर आपने इसका Converse निकालना है, Converse में ऑर्डर हम चेंज करते हैं तो ये इसका Converse आ जाएगा, ठीक है। और अगर लेट से आपको बोला जाए कि आप Contra Positive निकालो तो दो काम करने हैं आपको, ठीक है। सबसे पहला काम क्या होगा कि आप इसका Converse निकाल लो, पहले इसका Converse निकालो, ये आएगा, ठीक है। अब जो भी Converse आया है इसका Inverse मालूम कर लो, Inverse आ गया, तो ये स्टेटमेंट जो है ये क्या हो जाएगी, Contra Positive हो जाएगी, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट का ये Inverse है, इस स्टेटमेंट का ये Converse है, इस स्टेटमेंट का ये जो है ये Contra Positive है। तो एमसीक्यूज में इस टाइप के जितने भी एमसीक्यूज आ जाएं मैं करवाऊंगा मैं इंशाल्लाह, तो यही चीज़ें वो पूछ रहे होते हैं। उसके बाद आ जाओ फिफ्थ पे, और वो है Biconditional. Biconditional क्या होती है, देखो जैसे Implication में होता है ना, Implication में है if P then Q, implication में होता है if P then Q. Biconditional क्या होता है, P I double F Q. P I double F Q का क्या मतलब होता है, P if and only if Q, ये मतलब बनेगा। समझ नहीं आ रहा कुछ, इसको मैं ब्रेक करके लिखता हूँ। इस पूरी स्टेटमेंट का मतलब ये है कि if P then Q, if Q then P. मतलब आ, पहली चीज क्या है, ये Implication है, ठीक है। अगर Implication रिवर्स ऑर्डर में भी ट्रू है, मतलब देखो P then Q ये Implication है, और अगर आप इसको रिवर्स कर दो Q then P, अगर ये दोनों केसेस में ट्रू है तब आपकी Biconditional क्या होगी, ट्रू हो जाएगी, ठीक है। तो ज़रा कंसीडर करते हैं, आ,
एग्जाम्पल देते हैं। अच्छा, Biconditional लिखा हुआ है कि ट्रू उस वक्त होगी when both P and Q are true। अच्छा, कंडीशन ये है कि P और Q जब ये दोनों ट्रू हैं या ये जब दोनों फॉल्स हैं तो तब आपकी Biconditional क्या होगी, ट्रू होगी। समझते हैं इसको। देखो क्या करो आप लोग, ये P है ये Q है, ठीक है। कंसीडर करो अगर P true है, ठीक है, और अगेन P true है, फिर फॉल्स फिर फॉल्स, ठीक है। तो इसकी पॉसिबिलिटी लिखते हैं फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। अच्छा, पहले मैंने पी क्यू लिखा है, अब मैंने क्यू पी लिखा है, ठीक है। तो क्यू है फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू, मतलब एज it is copy कर दो, और फिर पी क्या है, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, ठीक है। मैंने बताया Biconditional के लिए ये वाली Implication भी ट्रू होनी चाहिए और ये वाली Implication भी ट्रू होनी चाहिए। जब ये दोनों ट्रू हैं तब डबल Implication क्या होगी, ट्रू होगी। तो अगर आप इसको देखो ट्रू फॉल्स, अगेन मैंने बात बोली थी Implication एक ही केस में गलत होगी कि जब पहली चीज़ ट्रू है, मतलब हमारा हाइपोथेसिस ट्रू है और जो कंक्लूजन है वो फॉल्स है, तो ये फॉल्स होगी। बाकी सब केसेस में क्या है, ट्रू है, ठीक है। तो आखिरी तीन केसेस में तो पहली वाली Implication जो है इफ पी then Q, वो आखिरी तीन केसेस में क्या है, ट्रू है। अब इसको देख लेते हैं, ये क्या है, क्यू Implication पी, ये है पी Implication क्यू। ये कब ट्रू होगी, जब पहला फॉल्स होना, तो मैंने बताया था आप स्टेटमेंट को चैलेंज कर ही नहीं सकते, तो वो ट्रू ही रहेगा। इसी तरह ये भी फॉल्स है तो ये ट्रू रहेगा। अब दोनों ट्रू हैं तब भी Implication ट्रू होती है। पहली चीज़ ट्रू दूसरी चीज़ फॉल्स, तब वो फॉल्स होती है। इसका मतलब ये वाली स्टेटमेंट जो है ये आखिरी शुरू के तीन केसेस में ट्रू है। अब पहली स्टेटमेंट आखिरी तीन केसेस में, ये वाली स्टेटमेंट शुरू के तीन केसेस में ट्रू है। इनका इंटरसेक्शन निकालो, मतलब जहां ये कॉमन है, कॉमन ये वाला रीजन है इनका। अगर आप इस वाले रीजन में देखो तो इस वाले रीजन में ये दोनों ट्रू हैं, ठीक है। तो यहां से आपको एक रिजल्ट मिलेगा। रिजल्ट ये मिलेगा जब ये दोनों ट्रू हैं, जब ये दोनों फॉल्स हैं। इसी तरह यहाँ भी दोनों ट्रू हैं, यहाँ भी दोनों फॉल्स हैं। तो जब दोनों ट्रू होंगे, P और Q दोनों ट्रू हैं या P एंड Q दोनों फॉल्स हैं, तो तब आपकी जो Biconditional है वो क्या होगी, ट्रू होगी। तो यही चीज़ मैंने लिखी है कि अगर P और Q जो है बोथ ट्रू हैं या बोथ फॉल्स हैं तब आपकी Biconditional ट्रू होगी, बाकी सब केसेस में Biconditional जो है वो फॉल्स होगी। अब टेबल में किस तरह लिखूंगा, लेट कर लो P true false true false, और उसको लेट कर लो ट्रू ट्रू फिर फॉल्स फॉल्स, ठीक है। अगर Biconditional बोला जाए तो Biconditional उस वक्त ट्रू होगी जब दोनों ट्रू हैं, ये दोनों ट्रू हैं तो ट्रू। इसी तरह जब दोनों फॉल्स हैं तब ये ट्रू होगी, बाकी दोनों केसेस में क्या हो जाएगी, ये फॉल्स हो जाएगी। तो Implication में आप याद रखना कि Implication Implication जो है वो एक ही केस में गलत होगी। वो कौन सा केस है, जब पहली चीज़ ट्रू हो और दूसरी चीज़ फॉल्स हो तो Implication गलत है, बाकी सब केसेस में Implication ठीक होगी।
Biconditional में जब दोनों ट्रू हैं और जब दोनों फॉल्स हैं तो तब स्टेटमेंट ट्रू होगी, बाकी सब केसेस में स्टेटमेंट फॉल्स होगी। तो इस तरीके से आपको याद रखने में आसानी होगी। तो ये हमारा जो मेजर स्टेटमेंट का पोर्शन था ना वो ख़त्म हो गया, ठीक है। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा। आ, कुछ और टर्म है लॉजिक से रिलेटेड, उनको देख लेते हैं। सबसे पहली है Tautology, कि Tautology वो स्टेटमेंट होती है जो हमेशा क्या होती है, ट्रू होती है, मतलब उसकी ट्रुथ वैल्यू जो है वो हमेशा क्या होंगी, ट्रू होंगी। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ कि इट इज़ रेनिंग और इट इज़ नॉट रेनिंग. अच्छा, मज़े की बात क्या है, इसको ज़रा गौर से देखना और आ गया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे पॉसिबिलिटी बनाऊँ, अच्छा ये है रेनिंग एक स्टेटमेंट है और ये उसकी Negation है, मतलब लेट कर लो अगर रेनिंग है पी तो नॉट रेनिंग क्या हो जाएगी, Negation पी, ठीक है। तो अगर पी ट्रू है उसकी Negation फॉल्स, अगर पी फॉल्स है तो उसकी Negation क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। लेकिन दरमियान में मैंने क्या लगाया है, और लगाया। और के वक्त अगर आपको याद हो, और को हम Disjunction से शो करते हैं। और में क्या होता है, अगर एक भी ट्रू है तो आंसर आपका ट्रू आता है, लेकिन अगर दोनों फॉल्स हैं तो फिर आपका आंसर फॉल्स हो जाता है। तो यहाँ पे देखो एक ट्रू है इसके अंदर तो ये भी ट्रू, इसी तरह इसमें भी एक ट्रू है तो ये भी ट्रू। तो आपकी स्टेटमेंट थी ना P disjunction Q, P disjunction negation of P. तो ज़रा इसको देखो, इसमें सब क्या है, ट्रू है। तो ऐसी स्टेटमेंट जिसमें जस्ट आपके पास ट्रू आ रहा है तो उस स्टेटमेंट को आप क्या बोलोगे, क्या बोलोगे, Tautology. दूसरी स्टेटमेंट है, दूसरी टर्म है एब्सर्डिटी और Contradiction. वो क्या होगी कि भाई ऐसी स्टेटमेंट जो हर केस में फॉल्स है उसको कंसीडर कर लेते हैं। चेंजिंग मैंने क्या करनी है, बस मैंने चेंजिंग करनी है कि मैं इसके दरमियान एंड डाल दूँ। एंड मतलब Conjunction, कि it is raining and it is not raining. अच्छा, ये जुमला वैसे ही आ, देखने में आपको गलत लग रहा है, क्यों? ऐसा पॉसिबल है कि रेनिंग हो भी रही हो एंड मतलब उसके साथ साथ रेनिंग नहीं भी हो रही हो। और का मतलब होता है या तो आ, बारिश हो रही है या बारिश नहीं हो रही। एंड का मतलब है बारिश हो रही है और बारिश हो रही है और बारिश नहीं भी हो रही, इसकी सेंस नहीं बनेगी ना। और वैसे मैंने आपको बताया था Disjunction उस वक्त ट्रू होगी जब दोनों ट्रू हैं, तब Disjunction ट्रू होगी, वरना Disjunction हमेशा फॉल्स होगी। तो यहाँ पे देखो ट्रू फॉल्स, इनमें से दोनों ट्रू नहीं है तो इसका मतलब फॉल्स है। इसी तरह इसमें भी दोनों ट्रू नहीं है तो ये भी फॉल्स है। तो अब जो ये वाली स्टेटमेंट बन गई ना, इस वाले स्टेटमेंट को आप क्या बोलोगे, एब्सर्डिटी या Contradiction, क्योंकि इसमें कोई भी ट्रुथ वैल्यू जो है वो ट्रू नहीं है, सब के सब क्या हैं, फॉल्स हैं, ठीक है। तो एमसीक्यूज में आपको कोई स्टेटमेंट दे भी सकते हैं वो, जैसे यही देते हैं पी P conjunction negation of P, और आपसे पूछें ये क्या है, तो आप बोलोगे भाई ये Contradiction है। uh, इतना आप स्मार्ट हो जाओ कि आपको पता हो कि ऑप्शन के हिसाब से आपने किस तरीके से रिएक्ट करना है, ठीक है। तो हमेशा अगर फॉल्स हो तो Contradiction, और हमेशा ट्रू हो तो Tautology. और तीसरा है Contingency, वो तो मैंने खैर आपसे केस काफ़ी डिस्कस किए हैं। जो पी इम्प्लाइज क्यू है ये Contingency है, Contingency तो नाम इनके ऐसे हैं। तो ये जो है Contingency ये होता है कि भाई या तो कुछ ट्रू होंगे या कुछ फॉल्स होंगे, उसमें से कुछ वैल्यूज़ आपकी ट्रू होंगी, कुछ वैल्यूज़ फॉल्स होंगी। तो जितनी मैंने आपको अभी एग्जाम्पल दी है Implication में या Biconditional में, Biconditional भी इसमें आएगा, उसमें देखना आखिरी कॉलम में, मतलब ये जो कॉलम होगा, ठीक है, इसमें आपके पास शुरू के तीन या जो भी हैं, तीन केसेस में ट्रू आती है और एक केस में फॉल्स आती है, ठीक है। और ये वाली स्टेटमेंट जो है ये दो केसेस में ट्रू होती है और दो केसेस में फॉल्स होती है। तो इन दोनों स्टेटमेंट को देखो, इसमें कुछ ट्रू हैं और कुछ फॉल्स हैं। जो मैंने अभी एग्जाम्पल दी थी ना, यहाँ टेबल बनाया था और ये तो बना हुआ है आपके सामने कि दो फॉल्स दो ट्रू, तो इसमें कुछ ट्रू हैं कुछ फॉल्स हैं, तो ऐसी स्टेटमेंट को आप बोलते हो Contingency. उसके बाद आखिरी टॉपिक है और वो है क्वांटिफायर्स। वो क्या है कि भाई ऐसे सिंबल्स या वर्ड्स भी हो सकते हैं जो आपको किसी के बारे में आइडिया देते हैं कि ये चीज़ कितनी है। आइडिया देने का मतलब क्वांटिटी होती है ना, कोई क्वांटिटी है तो आपको वो आइडिया देगा भाई ये क्वांटिटी इतनी है, ठीक है। तो उस वाले को आप बोलते हो क्वांटिफायर्स, जो आपको किसी क्वांटिटी के बारे में आइडिया देते हैं। दो टाइप के क्वांटिफायर्स होते हैं, एक होता है यूनिवर्सल। यूनिवर्सल क्या होता है, ये जो सिंबल बनाया हुआ है ना, इसको हम फॉर ऑल कहते हैं। तो नाम में क्या लग रहा है, सबके लिए, फॉर ऑल। तो इस वाले क्वांटिफायर को आप बोलोगे यूनिवर्सल। और एक है एग्जिस्टेंशियल, एग्जिस्टेंशियल, हाँ एग्जिस्टेंशियल वो होता है देयर एग्जिस्ट, मतलब उसमें सबके लिए नहीं है, कुछ लोगों के लिए। उसमें क्या होगा, देयर एग्जिस्ट, ठीक है। तो इतना इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक नहीं है, बुक में है तो मैंने डिस्कस कर लिया है। तो पेपर में अगर पूछें क्वांटिफायर कितने हैं तो आप लोग बोलोगे दो क्वांटिफायर हैं। या इस तरीके से पूछ सकते हैं कि यूनिवर्सल क्वांटिफायर क्या होता है, ऑप्शन में सारे सिंबल्स होंगे, आप ये वाला ठीक कर लेना। इसी तरह एग्जिस्टेंशियल का जो है उसका भी पूछ सकते हैं।